Hello guys, welcome back to new video. So आज जो गाइज हम अगेन खेलने वाले हैं Mpl पर Pool Rummy. एंड गाइज ये गेम प्ले मेरे तरह काफ़ी इंटेंस होने वाला है, क्योंकि यहाँ हम ओनली सेवन राउंड में ऑल प्लेयर को इजी एलिमिनेट करके विनर बनने वाले हैं। सो वीडियो काफ़ी इंटेंस होने वाली है। सो वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जो कर देना, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके जाना। ओके सो गाइज बात कर लेते हैं इस गेम प्ले की। हमारे पास देख सकते हो फर्स्ट राउंड में कार्ड तो काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन जोकर नहीं है, आप देख ही सकते हो। अगर हमारे पास यहाँ पे दो जोकर होते ना तो हमारे डिक्लेयर करने के भी चांस पड़ जाते, क्योंकि हमारे पास देखो वैलिड एंड हाई कार्ड है और हमारी प्योर सीक्वेंस ईजी रेंज हो जाती। लेकिन कोई बात नहीं, हम यहाँ पे ड्रॉ भी कर देंगे, क्योंकि यहाँ पे देखो टू प्लेयर तो पहले से ही प्ले कर रहे हैं और बंदे ने किंग डिस्कार्ड किया। खैर कोई नहीं, ड्रॉ कर देते हैं एंड देखते हैं यहाँ पे और कौन कौन बंदे प्ले करेंगे। Okay second left player play कर रहा है, चलो बढ़िया। अब डीलर देख लेते हैं प्ले करेगा या फिर नहीं। वैसे यहाँ पे किसी बंदे के पास ओनली वन जोकर हुआ, अगर वो वो रिस्क ले रहा होगा और किसी बंदे ने ओनली सेकंड या फिर थर्ड टर्न में डिक्लेयर किया तो भाई उस बंदे के डैट एटी पॉइंट भी लग सकते हैं। खैर कोई नहीं, हम इसी के साथ करते हैं बेट स्किप। देखते हैं यहाँ पे गाइज कौन बंदा डिक्लेयर कर पाता है। ओके सो फाइनली गाइज यहाँ पे सेकंड लेफ्ट प्लेयर डिक्लेयर कर देता है और यहाँ पे देखते हैं जो राइट में बंदे बैठे हैं इन बंदों को कितने कितने पॉइंट लगे हैं। ओके फिफ्टी टू और ट्वेंटी फोर, वाह क्या बात है भाई। मतलब कि इन बंदों को कुछ प्ले करने का बेनिफिट नहीं मिला, क्योंकि यहाँ पे बंदे ने थोड़ा फास्ट ही डिक्लेयर किया था। आई थिंक ओनली थ्री या फिर फोर टर्न लगी थी। चलो कोई नहीं। अगेन गाइस कार्ड रिसीव्ड हो चुके हैं एंड इस बार गाइस हमारे पास काफ़ी अच्छे कार्ड हैं, देख सकते हो थ्री जोकर हैं, लेकिन यहाँ पे प्योर सिक्वेंस नहीं है। बट हाँ जे जोकर है तो प्योर सिक्वेंस नहीं होने के चांसेस हैं, क्योंकि बंदे यहाँ पे क्वीन डिस्कार्ड कर सकते हैं, नाइन डिस्कार्ड कर सकते हैं। और यहाँ पे मुझे ज़्यादा तो होप है तो हुक्म का जो इक्का है ना, यानी कि एस, वो आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। सो हम यहाँ पे क्वीन डिस्कार्ड कर देते हैं। अगर बंदा फॉलो करेगा तो क्वीन के अकॉर्डिंग, अगर हर्ट में क्वीन डिस्कार्ड कर देगा तो हमारी प्योर सिक्वेंस रेंज हो जाएगी। अगर क्वीन के अकॉर्डिंग एस डिस्कार्ड करेगा तब भी हमारी प्योर सिक्वेंस रेंज हो जाएगी। सो देखते हैं बंदा फॉलो करता है या फिर नहीं। वैसे चांसेस तो कम ही हैं कि बंदे फॉलो हमें करें, बट कोई बात है नहीं। और यहाँ पे डीलर, ओके ये बंदे प्ले कर रहा है। देखते हैं यहाँ पे प्योर सिक्वेंस हमारी बस कैसे भी करके रेंज हो जाए। ओके देखो बंदे ने फॉलो तो किया, हमने क्वीन डिस्कार्ड की और ये बंदा टेन डिस्कार्ड कर रहा है और हमारे पास सिक्स आता। कोई नहीं, यहाँ पे मैं डायमंड में एट डिस्कार्ड कर देता हूँ और यहाँ पे भाई बंदा पिक कर लेता है भाई साहब।
चलो बढ़िया, बंदे ने डिक्लेयर तो नहीं किया, लेकिन अब यहाँ पे दिक्कत ये है कि हमारी प्योर सिक्वेंस रही नहीं हो रही अभी तक। बस कैसे भी करके ना बंदा एक गलती कर दे। वो देखो भाई बंदे ने नाइन डिस्कार्ड किया था, वो भी डीलर ने, जो कि हमको थी नीड। और ये बंदा देखो टेन डिस्कार्ड कर रहा है। और यहाँ पे भाई जोकर पे जोकर आए जा रहे हैं। अब यहाँ पे कौन सा कार्ड डिस्कार्ड करें? सो मैं यहाँ पे टेन ही डिस्कार्ड कर देता हूँ, क्योंकि यहाँ पे नाइन ओपन डेक में निकल चुका था और ये बंदा टेन भी पिक कर लेता है। अब मुझे लगता है कि डिक्लेयर होने वाला है, क्योंकि बंदे ने यहाँ पे टू ओपन ऐसे कार्ड पिक कर लिए हैं, लेकिन अभी भी डिक्लेयर नहीं हुआ। बस अब ओनली होप है तो एस की, अगर एस आ गया तो हम जो डायरेक्ट डिक्लेयर कर सकते हैं हुक्म का बस। और यहाँ पे ये बंदा देखो टेन डिस्कार्ड कर रहा है अगेन, वो भी डायमंड का, यानी कि ये बंदा हमारी प्योर सिक्वेंस रही नहीं करवाने वाला। कोई नहीं, क्लोड ऐसे ही कार्ड पिक करना पड़ेगा। अब यहाँ पे रिस्क तो लेना ही पड़ेगा। और यहाँ पे भाई साहब किंग आता है यूजलेस, तो इसी को डिस्कार्ड कर देते हैं। मतलब भाई एक कार्ड की नीड है और वो भी नहीं आ रहा। अब यहाँ पे मैं टेन इसी वजह से डिस्कार्ड किया था क्योंकि यहाँ पे देखो नाइन भी ओपन डेक से निकल चुका था और यहाँ पे क्वीन का कोई आता पता है नहीं किस बंदे के पास है, और क्या पता कोई बंदा सेट ही ना रही कर रहा हो। देखते हैं। और ये बंदा देखो टाइम लगा के कार्ड पिक कर रहा है, यानी कि इस बंदे का ओनली मेरे हिसाब से वन वैलिड कार्ड चाहिए होगा, क्योंकि जिस हिसाब से बंदा टाइम लगा कर के कार्ड पिक कर रहा है ना, हंड्रेड वन परसेंट अगर इस बंदे ने एक और हमसे कार्ड पिक किया ना तो ये बंदा डायरेक्ट डिक्लेयर करेगा। हम चाहते हैं बस कैसे भी करके ना हमारी प्योर सिक्वेंस रेंज हो जाए, बस एक कार्ड एक गलती बंदा कर दे भाई, कार्ड डिस्कार्ड कर दे, जिससे कि हमारी प्योर सिक्वेंस रेंज हो जाए कम से कम, ये तो हमारे डायरेक्ट थर्टी नाइन पॉइंट लग जाएंगे। और ये बंदा देखो डायमंड फाइव डिस्कार्ड कर रहा है। अब यहाँ पे मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं प्ले मतलब मिडल ड्रॉ कर दूँ, लेकिन कोई नहीं, क्लोडे से कार्ड पिक करते हैं और यहाँ पे क्वीन आती है। अब बताओ मैं कौन सा कार्ड डिस्कार्ड करूँ। मतलब क्वीन देखो कब आई है, जब हमने टेन डिस्कार्ड कर भी दिया और कितनी देर बाद आई है। अगर पहले ही आ जाती तो हम जो है प्योर सिक्वेंस रेंज कर लेते कम से कम। खैर कोई नहीं। और यहाँ पे बंदा देखो फाइव डिस्कार्ड कर रहा है, पहले इसने सिक्स डिस्कार्ड किया था और डीलर देखो पिक कर लेता है। मतलब हम यहाँ जो कार्ड नहीं पिक कर पा रहे, बाकी सभी बंदों ने देखो ओपन ऐसे कार्ड पिक किया है। भाई कोई तो कार्ड डिस्कार्ड कर दे, अभी मुझे लग रहा है कि हो जाएगी प्योर सिक्वेंस रेंज। और फाइनली गाइज ये जो बंदा है सेवन डिस्कार्ड कर देता है, सो इसी के साथ हमारी प्योर सिक्वेंस रेंज हो जाती है। सो हर्ट टू के साथ करते हैं डिक्लेयर, इसी के साथ फिनिश। एंड गाइज यहाँ पे देखते हैं बंदे कितने कितने पॉइंट से लॉस हुए हैं। डीलर देखो ये बंदा हुआ है ट्वेंटी फाइव पॉइंट से लॉस, और जो राइट प्लेयर है ये बंदा ओनली सिक्सटीन पॉइंट से लॉस हुआ है। और जो हमारे लेफ्ट में बंदा बैठा था ना, इस बंदे को भी अभी भी टू वैलिड कार्ड चाहिए थे।
मतलब कि ये बंदा भी ओनली इन प्योर सिक्वेंस से रिस्क ले रहा था। चलो कोई नहीं, अगेन गाइस कार्ड डिसीविड हो चुके हैं एंड इस बार तो गाइस हमारे पास काफ़ी ओपी कार्ड है, देख सकते हो प्योर सिक्वेंस है और जोकर भी है। और डिक्लेयर करने के लिए देखो ओनली वन वैलिड कार्ड चाहिए। वाओ, मतलब मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे सभी प्लेयर अगर प्ले करेंगे ना तो हम जो है इन बंदों के हाईएस्ट पॉइंट लगा सकते हैं अगर इनकी प्योर सिक्वेंस रही नहीं हुई। एंड गाइस देखो ट्वेंटी पॉइंट वाला बंदा प्ले कर रहा है, थर्टी फोर पॉइंट वाला बंदा प्ले कर रहा है। चलो बढ़िया। अब देखो हमको ओनली वन वैलिड कार्ड चाहिए। मैं सोच रहा हूँ ये तीनों प्लेयर ड्रॉप कर देंगे तो हम जो है सिक्स पिक करके डायरेक्ट डिक्लेयर कर सकते हैं। चलो कोई नहीं, मैं सोच रहा हूँ कि डीलर ही प्ले कर ले, क्योंकि इन बंदों के देखो सबसे कम पॉइंट है, मतलब कि ये हमको फ्यूचर में टक्कर दे सकते हैं। और ये बंदा जो है गाइस एट डिस्कार्ड करता है, तो हम एट पिक कर लेते हैं एंड डाउन थ्री के साथ करते हैं डिक्लेयर, इसी के साथ फिनिश। अब देखते हैं गाइस बंदे कितने कितने पॉइंट से लॉस हुए हैं। मेरे हिसाब से एट्टी पॉइंट से तो लॉस होने चाहिए, कम से कम फोर्टी प्लस तो पॉइंट लगने ही चाहिए। ओके, और ऐसा ही होता है गाइस, देख सकते हो बंदों के फोर्टी के आसपास तो पॉइंट लग चुके हैं मेरे हिसाब से। और डीलर है इसके देखते हैं कितने पॉइंट लग गए हैं। मेरे हिसाब से क्या पता ये बंदा एलिमिनेट हो जाए, लेकिन नहीं, ये बंदा ओनली ट्वेंटी टू पॉइंट से लॉस हुआ है। चलो बढ़िया, जो भी हो भाई मज़ा ही आ गया। वैसे यहाँ पे मेरे हिसाब से बंदे अपना फ्रस्ट्रेट हो चुके होंगे कहीं ना कहीं, और वो देखना कैसे भी कार्ड होंगे ना प्ले ज़रूर करेंगे अब। मतलब सिंगल जोकर होगा या फिर ओनली प्योर सिक्वेंस होगी तो रिस्क ले लेंगे, देख लेना तुम। सो अगेन गाइस कार्ड डिसीव्ड हो चुके हैं एंड इस बार तो गाइस हमारे पास कार्ड ही नहीं है भाई, मतलब कि इनवैलिड कार्ड काफ़ी सारे हैं और एक जोकर है। सो इस बार तो हम जो ड्रॉ भी करेंगे। वैसे सेवेंटी थ्री पॉइंट बंदे को ओपन डेक में जोकर मिला तो इस बंदे पास हो सकता है काफ़ी अच्छे कार्ड हो। एंड यहाँ पे देखते हैं और कितने कितने प्लेयर प्ले करेंगे। और देखो भाई ये बंदा टाइम कितना लगा रहा है, कहीं ऐसा ना हो कि ये बंदा ओनली फर्स्ट टर्न में डिक्लेयर कर दे। अगर ऐसा हुआ ना तो भाई बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी। ये क्या भाई, बंदे ने का टाइम आउट ही हो गया शायद, क्या पता डायमंड हार्ट में फोर डिस्कार्ड हुआ है। वैसे हो सकता है कोई ग्लिच हो या फिर इस बंदे का नेटवर्क स्टेबल नहीं है। खैर देखते हैं क्या होता है आगे आगे। ओके, यहाँ पे नाइन्टी सेवन पॉइंट वाला बंदा तो प्ले ही करेगा। और यहाँ पे देखो सिक्सटी टू पॉइंट वाला बंदा ही प्ले कर रहा है। सो इस बार तो हम जो है ड्रॉप ही करेंगे, क्योंकि हम जो है एलिमिनेट होना नहीं चाहते। और हमारे सबसे कम पॉइंट है तो करते हैं ड्रॉप एंड इसी के साथ कर देते हैं bet skip. Okay so finally guys यहाँ पे 97 पॉइंट वाला बंदा डिक्लेयर कर देता है और इसी के साथ देखते हैं कि बंदे कितने कितने पॉइंट से लॉस हुए हैं। ओके यहाँ पे वन प्लेयर तो एलिमिनेट हो चुका है और जो 73 पॉइंट वाला बंदा, ये बंदा भी ओनली 17 पॉइंट से लॉस हुआ है। चलो बढ़िया, यहाँ पे जो है 62 पॉइंट वाला बंदा, ये बंदा भी ओनली 8 पॉइंट से लॉस होता है। खैर कोई दिक्कत है नहीं। अगेन गाइस कार्ड डिसीविड हो चुके हैं एंड इस बार गाइस हमारे पास कार्ड तो ठीक ठाक ही है, मतलब कुछ ज़्यादा वैलिड है नहीं। अगर प्योर सिक्वेंस रेंज हो गया तो ज़रूर प्ले करेंगे, यानी कि हमारे पास हर्ट में एस या फिर हर्ट में जे या फिर क्लब में क्वीन आ गया ना तो हमारी प्योर सिक्वेंस रेंज हो जाएगी और हम जो है रिस्क ले लेंगे। वैसे यहाँ पे देखो जिस बंदे के 80 पॉइंट हो चुके हैं ना, इस बंदे ने 4 टाइम ड्रॉ किया। अब इस बंदे के पास 5 राउंड में मेरे हिसाब से अच्छे कार्ड आए होंगे, क्योंकि इस बंदे ने बैक टू बैक ड्रॉप ही किया। वैसे अब हो सकता है कि ये बंदा डिक्लेयर करे, खैर कोई नहीं, हम तो यहाँ पे मैं सोचा हूँ कि ड्रॉप ही करेंगे, रिस्क नहीं लेने वाले, क्योंकि यहाँ पे प्योर सिक्वेंस नहीं होने के चांसेस बहुत ही कम है। और यहाँ पे 80 पॉइंट वाले बंदे ने ओपन ऐसे जोकर भी पिक किया था। खैर कोई नहीं गाइस, हम अगेन बैट स्किप करते हैं, देखते हैं यहाँ पे कौन डिक्लेयर करता है। ओके सो फाइनली गाइस यहाँ पे 80 पॉइंट वाला बंदा डिक्लेयर कर देता है और इसी के साथ डीलर और सेकंड राइट प्लेयर जो है इस बार डायरेक्ट एलिमिनेट हो जाते हैं, क्योंकि इस बंदे ने ओपन ऐसे जोकर पिक किया था और इस बंदे ने ना थोड़ा फास्ट ही डिक्लेयर किया था, जिस वजह से बंदा जो है दोनों एलिमिनेट हो जाते हैं। चलो बढ़िया हमारे लिए तो। अगेन गाइस कार्ड रिसीव्ड हो चुके हैं। इस बार तो गाइस हमारे पास कुछ खास वैलिड कार्ड है नहीं, सो इस बार तो ड्रॉप ही करना पड़ेगा। वैसे यहाँ पे देखो अगर हमारे पास एक जोकर होता ना तो प्ले कर सकते थे, और यहाँ पे भाई 80 पॉइंट वाला बंदा ड्रॉप कर देता है। चलो बढ़िया। और इस बंदे पास 2 जोकर तो थे कम से कम, और वैलिड कार्ड भी थे। और यहाँ पे बंदे देखो स्प्लिट पाई की क्वेस्ट सेंड करते हैं, लेकिन हम तो भाई इग्नोर ही कर देते हैं, क्योंकि हमारे पास भाई अभी भी ऑप्शन है, तो स्प्लिट प्राइस क्यों ही एक्सेप्ट करेंगे। ओके सो इस बार देखते हैं गाइज कैसे कार्ड आते हैं। Wow guys again guys card received हो चुके हैं एंड इस बार तो गाइज हमारे पास काफ़ी ओपी कार्ड है, मतलब दे सकते हो प्योर सिक्वेंस है। यहाँ पे हमारे पास 2 जोकर और एक्स्ट्रा है, और डिक्लेयर करने के लिए भी ओनली हमको 2 वैलिड कार्ड चाहिए। मतलब कि मेरे हिसाब से ये बंदे एलिमिनेट हो जाएंगे ईजी। सो देखते हैं गाइज हम डिक्लेयर कर पाते हैं या फिर नहीं। वैसे यहाँ पे हमारी तो यही कोशिश रहेगी हम जो है कोई भी बंदे को कार्ड पिक करने नहीं देना। ओके बंदे ने इस डिस्कार्ड किया, चलो ये हमारे तो काम का है। एंड हमारा इसी के साथ जोकर रिलीज़ हो गया। सो मैं यहाँ पे सोचा हूँ कि एस डिस्कार्ड कर दूँ, क्योंकि यहाँ पे 10 पिक होने के चांसेस हैं। 8 जोकर है ना तो बंदा 10 का सेट भी नहीं कर सकते हैं। सो मैं सोचा हूँ कि यहाँ पे मैं एस डिस्कार्ड कर दूँ।
और बंदे को मेरे हिसाब से नहीं लगना चाहिए ये, और ऐसा ही होता है ये बंदा पिक नहीं करता। सो फाइनली गाइस डिक्लेयर करने के लिए हमको चाहिए ओनली वन वैलिड कार्ड। वैसे एस के अकॉर्डिंग अगर हमारे पास डायमंड में एस भी आ गया तब भी हम डिक्लेयर कर सकते हैं। ओनली वन वैलिड कार्ड। मेरे हिसाब से ये बंदा गलती कर सकता है और ये बंदा गाइस जो है इस बार फाइव डिस्कार्ड करता है। तो हम पिक करके फाइनली डिक्लेयर कर देते हैं। एंड गाइस ये जो प्लेयर है इजी एलिमिनेट हो जाते हैं एंड हम जो है गाइस इस बैट को इजी विनर बन जाते हैं। सो, अगर गाइस आपको गेम प्ले अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जो कर देना। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय।